Hello friends, welcome to my YouTube channel beauty tips and medicine knowledge. दोस्तों, चेहरे पर पिंपल होना यानी कि कील मुहासे होना, पिंपल के निशान होना, जिसकी वजह से चेहरे की खूबसूरती फीकी पड़ जाती है। अधिकतर देखा गया है कि जैसे ही हम युवावस्था में पहुंचते हैं तो शरीर में काफ़ी कुछ बदलाव आते हैं, चेंजेस आते हैं और पिंपल की समस्या भी युवावस्था में अधिक होते हैं, चाहे गर्ल्स हो या बॉयज़, सभी की यही चाहत होती है कि चेहरे पर किसी भी प्रकार के दाग धब्बे ना हो, पिंपल व PIMPLE MARKS ना हो, जिसे रिमूव करने के लिए कई सारे ब्यूटी प्रोडक्ट का भी यूज किया करते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, कोई भी ब्यूटी प्रोडक्ट यूज करने से पहले आपको उसके बारे में पूरी जानकारी लेनी चाहिए कि कब और कैसे यूज करें एंड साइड इफेक्ट। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं Acnovin cream की रिव्यू कर रहा हूं, जिसमें मैं आपको बताऊंगा इसके यूज करने का सही तरीका and side effect and price. तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये है फ्रेंड्स Acnovin cream, जिसकी एमआरपी नब्बे रुपये है, जो पंद्रह एम एल के एक ट्यूब में मिलता है, जिसे Vasu health care private limited के द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है, जो एक अच्छी कंपनी है। मैं इसको प्रमोट नहीं करता हूँ। इस क्रीम को आप मेडिकल स्टोर सब पर बहुत ही आसानी से खरीद सकते हैं। अब हम इसके कंटेंट जानते हैं तो इसमें zinc oxide, glycolic acid, lemon oil, olive oil, neem oil, manjistha आदि इसके बहुत सारे और भी कंटेंट हैं। यह एक मजबूत और प्रभावी फार्मूला है जो पिंपल्स को सुखाने और ठीक करने के लिए तुरंत काम करता है। इस क्रीम के यूज़ से चेहरे पर हुए ACNE PIMPLES को रिमूव कर चेहरे को बेदाग व एक्ने फ्री बनाता है। अब हम इस क्रीम के यूज करने का सही तरीका जानते हैं। तो सबसे पहले अपने चेहरे को अच्छी तरह से धो ले, उसके बाद सूखे कपड़े से अच्छी तरह से पोंछ लेने के बाद इस क्रीम को थोड़ी सी मात्रा में लेकर अफेक्टेड एरिया पर लगाकर हल्की हाथों से मसाज करें। क्रीम को पूरी तरह से स्किन पर मिल जाने तक। इसके बेस्ट रिजल्ट के लिए दिन में दो से तीन बार यूज करें, आंखों के पास ना लगाएं। अब हम इसकी साइड इफेक्ट की बात करें तो दोस्तों, इसका अभी तक कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिला है। यदि आपको फिर भी इसका साइड इफेक्ट नज़र आता है तो आप इस क्रीम का यूज करना बंद कर दें और डॉक्टर से संपर्क करें। और दोस्तों, इस क्रीम को यूज करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। तो ये रहा दोस्तों Acnovin cream की रिव्यू। यह रिव्यू आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। धन्यवाद।